पाक्स्तान जब बना था तो उस वक्त हमारे पास जो एजूकेशन थी उसमें क्वालिटी भाई जाती थी लोग मैट्रेक और एफ ए और बीए होते थे और बीए के बारे में समझा जाता था कि अगर इसने बीए कर लिया थे इसके पास कॉफी नॉलेज होगा नॉलेज बेस जानी कि मारे पास जाना वो लोग प्रोडियूस किये जा रहे थे ऐसे ऐसे जैसे ही वक्त गुजरता गया और ये 70-70 साल हो गए किसी हकूमत ने इस लेवल पे जाना सोचा नहीं कि एजूकेशन को कैसे बेतर करना है कॉटिटी तो अब बढ़ गई है लेकिन क्वालिटी जै वो नहीं रही जो पहले थी पहले जो बंदा ग्राइजूइट होता था तो इसके बारे में समझा जाता था इसके पास कंपरियंसफ नॉलेज अब लोग पी एजडी भी हैं एमफिल भी हैं और आम यह अविलेबल है मार्केट के अंदर लेकिन इनके पास जो है वो कॉलिटी एजूकेशन नहीं है इनका सते ही नॉलेज है बहुत निचले लेवल पे जला गया लॉन जैसे ही ये प्राइविट सेक्टर में यूविश्टी ने जो है ये सिल्सला शूरू किया है एजूकेशन का तो आब लोग जहें वो प्रोडूइस करें हजारों की सूरत में जहें वो पी एजडी और एम मेरन भी आ जाते हैं लेकिन जैसे ही ये डिपार्टमेंट के अंदर आते हैं तो मैं आपको एक जाती तेजर्वा बताता हूं कि मैं जब एक ट्रेनिंग करा रहा था क्लेस्टर सेंटर पे तो हमारे एक एजूकेटर ने एमफिल जो है वो लिटरेशर में किया हुआ था और ये था कि जब उसने अपने डिगरी को नीचे मेंशन किया तो उसने एमफिल को समाल एम से जो है वो जाहर किया था उसे देखके मुझे इतनी तकलीफ होई कि अगर एमफिल लिटरेचर में अगर एक बंदा है अगर ये बिहेवियर करेगा एप्लिकेशन के साथ और अगर तो समाल एम से कोई डिगरी नहीं लिकी जाती पूरी दुनिया में उसे ये पता नहीं है कि मैंने एमफिल किया हुए तो मुझे बड़ा ही दुख हुआ तो जब इतना यानि कि मियार हमारा एजुकेशन का गिर जाएगा तो फिर ये समझें कि ये हमारे मुलकी तबाही है ह हमें क्वालिटी एजुकेशन को जो इंपरूव करना है ना कि कौन्टिटी को अब हमारे पास लोगों के पास सेमफिल की डिग्रियां हैं मेसी हैं लेकिन उनके पास नॉलज नहीं है अब आप देखेंगे कि हमारा एग्जामिरेशन सिस्टम जाए हो भी बुरी तरह जाए आप 505 में से 504 और 505 तक के नमरों वाले बच्चे आपको नज़र आएंगे जबकि उनके पास अगर नॉलज अगर उनके देखा जाए तो नॉलज उस लेवल का नहीं होता हमारे दोर में जो था मैंने बजादे खुद गौर्मन्ट कालेज फैसला बाद जाए उसको ग्रेजुएशन में तो मेरे उस वक्त की परसंटेज जो है 73-74 थी और मुझे अभी तक याद है कि मैंने शायद कोई ऐसी बुक्स होगी जो मैंने ना जो है इस्टडी ना कियो और मुझे जहां से भी जो है फिल वदी वो अगर क्वेस्टन दे दिया जाए था था अंसीन से कहते हैं तो वो मेरे लिए कोई प्रावलम नहीं था तो हमें अपनी क्वालिटी को इंपरूव करना है ना कि कॉंटिटी को बेरना है और हकूमत जो मजूदा हकूमत है इसको संजीदगी से जहना है इसके बारे में सोचना पड़ेगा